पाठ च्छ वाइरल इन्फेक्षन गुणवंत शाह साहित्य प्रकार निबंद मित्रो तंदुरस्ति माटे स्वास्थ्य शब्द वपराये छे तेनो अर्थ पोता नामा जेस थाई छे तेवो थाई आपने पोताना माथी निकडी जईये छिए त्यारे शरीर मा रोग पोतानु स्थान जमावे छे एक रिते रोग आपणने शरीर नु भान करावे छे माथू दुखे त्यारे खबर पड़े के माथू छे ए पहला आपनु ध्यान त्या जतू नथी बीमार थाये त्यारे तो शरीर नु ध्यान राखिये छिए पन बीमार अज न थाये एवू ध्यान पन राख मू जोईये मित्रो आपने आपना आरोग्यानी बराबर कालजी लेता न थी ते विशेनी समज आप तो पाठ जोईये पाठना लेखक गुणवंत भूशन लाल शाह चे तेमनो जन्म बार त्रण ओगणी सो साड़ त्रीस ना रोज थायो हतो कार्डियोग्राम रण तो लीला चम विचारोना व्रुंदावन मा वगेरे तेमना नोध पात्र निबंध संग्रहो चे तेओ बीजा एवर्ड उप्रांत भारत सरकारना पद्मश्री पुरसकार्थी सन्मानित थाया चे प्रस्तुत पाठनो साहित्य प्रकार निबंध चे एक जमाना मा चीनना लोको गाम मा कोई मांदू पड़े तो दाक्तरने सजा करता सेम्यूल बटलरे एक एवा आदर्ष समाजनी कल्पना करेली जेमा मांदा पड़नार मानस ने कैदनी सजा थाय बर्टाड रसेले एक निबंध मा भारे गम्मत करी चे कार खोटकाई पड़े तो एनो मालेक थोडोक शर्माए चे परन्तु मानस पोतानू शरीर खोटकाई तेनी वात बीजाओ आगल गवरव पूर्वक करे चे मानस पोतानाज शरीर साथे निर्दैता पूर्वक वर्ते चे भणेला लोकोपण खावा पिवामा अभणनी माफक वर्ते चे डौक्तरो पण पोताना आरोग्य अंगे क्यारेक दर्दी जेवाज बेदरकार जुवा मले चे वर्षो सुधी शरीर अपमानित थतू रहे चे खाटलामा पड़ेलू नानी उम्मरनू शरीर एतो अपमानो असहिय बनी गया त्यारे शरीर द्वारा शरू थयेलो सविनाय कानून भंग चे रदै रोगनो हुमलो कई मफतमा नथी मलतो ए माटे वर्षो सुधी मतवू पड़े चे शरीर ने पोटलू समझी ने कलाको सुधी ओफिस नी खुर्षी मा बैसाडी राखूं पड़े चे औने गमे ते समय, गमे तेवू अने गमे तेटलू खावूं पड़े चे प्रवे रोग ना हुमला वक्ते मानस ने परसेवो वच्छूटी जाये छे। जीवन मा कदी पन परसेवो नथी वळयो तेथी शरीरे पोताना मालिक ने करेलो एक क्रूर कटाक्ष गणाये। रोग थया ते माटे सुखी लोको जे स्थुल साधना करे तेने बैठालू पणू कहवामा आवे छे। आपणा देश मा आवा साधकोनी संख्या ओछी न थी। सविनै इतले विनै के विवेक साथे। कानून भंग इतले काईदानो भंग अथवा काईदो तोडवो अने स्थुल इतले अहीं जाडूं अथवा मोटूं। सविनै कानून भंग शब्दो लेखके शरीरे पाडेली हडताल माटे वाप्रया छे। जेम अंग्रेजो सामे महात्मा गांधिये काईदानो विरोद कोईपन शस्त्रो वगर मूंगा मोय शरू करेलो। तेम शरीर आपनी साथे मूंगा मोय अस्वस्थ तानो विरोद करेचे। बिमारीमा शरीर काम आपतू नथी। एथी मन पण बेचेन बनेचे। गांधि जीनो सविनै कानून भंग आगल वत्तो गयो अने पची एक मूंगो विस्फोट थयो। अंग्रे जो भारत छोड़ी गया। आपनने आजादी मली। एवूंज शरीर नी बाबत मा थाये चे। तेनो सविनै कानून भंग आगल जई विस्फोट करेचे। हाट एटेक रूपे अने जीवन थी आजादी मली जाये चे। होस्पिटल नी शोभा वधारवा शूं थाई शके। घणा खरा खाटला खाली पड़ी रहे। एज तो होस्पिटल नी खरी शोभा घणाये। मानस न छुटके डॉक्टर पासे जाये तेमा कश्चूं खोटू न थी। खरेखरतो संपूर्ण पणे निरोगी होये तेवा मानस होये नियमित पणे डॉक्टर पासे जाये लोही, कार्डियोग्राम अने बीजी बाबतों नी चकासनी करावी लेवी जोईये। ओतानू आरोग्य जलवाई रहे, ते माटेना सूचनो डॉक्टर पासे कोई फरियाद न होय, त्यारे मांगवा जोईये। दात ना डॉक्टर पासे कोई पन प्रकारनो दुखावो न होय, त्यारे समयान तरे जैयावूं जोईये। डॉक्टर रोगनी जालवनी माटे छे क्या आरोग्यनी, आ प्रश्न डॉक्टरोनी कमाणी पर सीधो प्रहार करना रोचे। ओपीडी मां कीडियारू उभ्राय एतो सभ्य गणाता समाजनी शरम छे। अनाथाश्रम मां बाळकोनी अने घरडा घरमा वृद्धोनी संख्या वधे ए कई तंदूरस्त समाजनी निशानी न थी। संकट समयनी साकल वारम वार्वपराय ते योग्य न थी। काडियोग्राम इतले रदयना धबकारा आलेख तू यंत्र। प्रहार इतले उमलो अने संकट इतले मुष्केली। संकट समयनी साकल। रेल्वे मां मुसाफरी करनार सामान छुटी गयो, तेथी पानी भरवानू रही गयो तेथी, नास्तो लेवानो रही गयो तेथी, आम वारम वार साकल खेंची ने ख्रेन उभी रखावे, ते केटनू योग्य गणाए रेल्वे नो काईदो इच चलावे पन नहीं, शरीर मांटे एज काईदो लागू पड़े छे, छता, शरीर मांटे आपने डौक्टर रूपी साकल खेंचवा दोडी जईये छे, प्रथम थी शरीर नी कालजी, आरोग्य नी कालजी राखता न थी, संकट समय नी साकल नजीवा कारणों माटे वारमवार न खेंचाए, एज योग्य गणाए, डौक्टर ने तावनी फरियाद करनारा दर्दियों ने काने, आज काल बै शब्दो अचूक पड़े छे, वाइरल इन्फेक्शन, वाइरल इन्फेक्शन इटले, मोकल नारना सरनामा वगर नूँ वीपी पा डौक्टर ने काई ज न समझाए, त्यारे आ बै शब्दो एनी मददे आवे छे, डौक्टरों नो एमा कोई जवाक न थी, जे देश माँ जाहेर आरोग्य आटलू पांगणू हो है, त्या ढगला बंद वस्ती माँ जथा बंद महामारी होवा नीज, ज्या इंसान अने उक करडों, अडखे पढ़खे मढी, समझीने रहता होई, त्यां हस्पिटलों पंड गंदी होवानी, स्वच स्वच हस्पिटलों वधर्य पढ़ती मोंगी होई छे, स्वच हॉस्पिटल्मा लीला पाटिया पर सुन्दर लखान अवतरन होई छे, जे थोडे थोडे दिवसे बदलातू रहेचे वाईरल इन्फेक्षन अंग्रेजी शब्दनो गुजराती अर्थ अती सूक्ष्म जन्तू वाळा रोगनो चेप अने पांगळूं इटले अशक्त अथवा नबढूं भारतनी प्रजामा गंद की प्रत्ये जे सूग होवी जोईये ते जाजी जोवा मलती नथी गंद की आपणने बहु खलेल नथी पहुँचाडती गंद की नो आवोस्वीकार दुनियामा क्याए जोवा नहीं मले गंद की थी भारे खलेल पांबनारा भारतना सवप्रथम साधू स्वामी विवेकानन दहता गरीबी औने गंद की वच्चेना बहन पणाने कारणे आपनी होस्पिटलों मा ढगला बंद दर्दियो बण बणता रहे छे वेद उपनिशद गीताना वार्षा अने वैभव अंगे गउरव लेनारी आपनी प्रजानों बहु मोटो वर्ग अभण छे आपने त्यां रोग नियम छे आपने त्यां रोग नियम छे अने आरोग्य अपवाद छे सब्वे समाज मा एथी उल्टी परिस्तिती होवी जोईए गांधी जी मांदगी ने लगभग अपराध गणता अने पोतानी मांदगी ने तो आध्यात्मिक भूल तरीके जोता सूग इटले अरूची, खलेल इटले अडचन, अने अपवाद इटले रीत के नियम लागू न पड़े एवूँ समाकूना गुटका खानार ने सफरजन मोंगू पड़े छे, सिगरेट ना धुमाडा काड़नार ने खजूर, अंजीर, आलू, के काजू, मोंगा पड़े छे नास्तामा तलेली वानगीज होई, फल होईज न शके लग्नना रिसेप्षिन माँ पार्टी आपनार यजमाननो प्रेमाल इरादो जमबा आवेला नर नारियोंना पेटनी हालत बगाडवानों होई एवो वहेम पड़े तेवी स्थिती छे, लोको बस खाधे राखे छे, पी धे राखे छे, अने जीविये राखे छे मादगी ने खाटले घणू खरूतों वेड़फाई चुकेलूं जीवन पड़ेलूं होई छे खासी वारम वार आवे तो एक कफ छूटों नथी पड़तों, परन्तु समझन छूटी पड़ी जाए छे रोगना मूल माँ समझन साथे ना छूटा छेडा रहेला छे जे पोताना शरीर ने न समझे, ते वड़ी बीजाने शूँ समझे यजमान, इटले महमानोंनी महमान गती करनार, खासी, इटले उद्रस, अने समझन साथे ना छूटा छेडा इटले समझननों अभाव अथवा अग्न्यान रोग ना मूल मा समझन साथेना चूटा छेडा रहेला छे। ओई पन रोग नू मूल अग्न्यान छे। शक्ता न थी। दरेक व्यसनी ने खबर छे के व्यसन खराब छे। छता त्यों व्यसन छोड़ी शक्ता न थी। समझन साथेनों संबंध पूरो थाई जाये। त्यारे रोग साथे सगपन थाये छे। मननी स्वच्छतानू शरीरनी तंदुरस्ती पर सीधो प्रभाव पड़े छे। जेनू मन भांगी पड़े तेनू शरीर पण भांगी पड़े छे। मननी प्रसन्नता पाचन शक्तीने जालवी लेनारी छे। इरश्या एसीडीटी वधारे एवो पूरो संभव छे। मानसिक तान ब्लड प्रेशरने सली करे छे। अतिशय चिन्ता पेटना अलसरने खो आपे एम बने। पती पतनी बच्चेनो संबंध बन्नेना स्वास्थ्यने सीधी असर पहुँचाडे छे। कितलाक परिवारों मा खड़ खड़ा ठास्य महिने एकवार पण सांभळवा नथी मणतु। मानसे हसवानी एकपण तक छोडवी न जोईये। मुंबईनी ट्रेन मा भजन मंड़ी धूम मचावे छे। भजना नंद ताण मा घटाडो करे छे। प्रार्थना मा ताणने सखणी राखवानी अद्भुत ताकात रहेली छे। सड़ी करवी रुढी प्रयोगनो अर्थ अटक चाड़ूं करवूं अने खो आपवी रुढी प्रयोगनो अर्थ काम बीजाने आप्पूं थाए। एसीडिटी एटले खटाश अथवा पित अने ताण एटले तणाव अथवा मानसिक खेंच। रामे ताड का नामनी भयंकर राक्षसी नो वद करेलो। आपणे ताण नामनी वासा वगर्नी चुडेल नो नाश करवानों छे। दशेराना दिवसे रावन वद करवानी जरूर न थी। परन्तु आपणा अहंकार नो वद करवानों छे। अहंकार एक एवो रोक छे जे असंख्य परिवारोंने पजवे छे अने प्रजाले छे। सरल व्यक्तीनू स्वास्थ्य सारू रहे एवी शक्यता प्रमाण मा वधारे रहे छे। जे व्यक्ती दावपेचर में अने छल कपट मा रहाचे तेनू शरीर पण साव निरोगी न रही शके। मननो मेलो होई तेवो आदमी घणू खरू शारिरिक तकलीफ वगर नो न होई शके। अस्वच्च अने अस्वस्थ मन नशा तरफ जल्दी वढ़े शे। सिगारेट नो धुमाडो मननी बेचे नी नूज वायू स्वरूप गणाए। क्यारेक धुम्रपान करनारो अने शराब सेवन करनारो मानस लांबू जिवी जाए। त्यारे लोको एक कुतर्क चलावे छे। जेम जिववू होय तेम जिवो फलाना भाईने सिगारेट पीवा थी शून उकसान थय। एक स्त्रीनो फोटो अखबारों माँ छपायो। 127 वर्षनी एस्त्री धुम्रपान करी रही हती। तेने मुलाकात माँ जणाव्यूं के हवे तेने सिगारेट पनी संख्या गटाडी काडी छे। आवा दाखला बने तेथी धुम्रपान चालू राखू। ए घरडो तरक छे। वद इटले हत्या अने प्रजालवूनों अर्थ सलगावूं थाए। दाव पेच रमवा रुडी प्रयोग नो अर्थ कावा दावा करवा। छल कपट मा राचवूं नो अर्थ छेतरवामा व्यस्त रहवूं। अने मनना मेला होवूं रुडी प्रयोग नो अर्थ खराब दानतना होवूं थाए। प्रत्येक मानस ने मा, बहन, भाभी, पिता, मित्र के पत्नी तरफ थी भरपूर स्नेह मडी रहे तो कदाज शराबनी जरूर नहीं पड़े हजी आपने त्यां प्रेम नो उपचार तरीके स्वीकार नथी थयो लव थेरापी माटे होस्पिटल के साइकेट्रिस्ट पासे जबू न पड़े भर्यो भर्यो प्रिमाल परिवार तन अने मनना आरोग्य माटे नी पुर्व शरत छे जीवन वीमो जरूरी छे परन्तो जीवन श्रद्धा एथी वधारे जरूरी छे एमा समरपण एज रोकाण अने स्नेह एज डिविडंड मांदा पड़वानू आपने मानिये तिटलू सहलू न थी उपचार इटले इलाज लव थेरापी इटले प्रेम द्वारा करातो इलाज साइकाइट्रिस्ट इटले मनो चिकित सक्त पूर्व शरत इटले पहले थी करेलो ठराव रोकाण इटले कोई कंपनी मां मूडी रोकवी अने डिविडंड इटले कंपनी ना शेर देट अपातू व्याज त्रोन चार वाक्यमा थैछेर बात्प्द इटले गज्वीज थी करा AI प्रे Hue ईटले यबश्र कार यवी Dub